Hello everyone, welcome back to my channel English Excel. आज मैं फिर आपके लिए टेन इंपॉर्टेंट वोकेबलरीज लेके आई हूँ जो आपके इंग्लिश नॉलेज को इन्हांस करेगा, आपके नॉलेज को इम्प्रूव करेगा। फ्रेंड्स, कोई भी इफेक्टिव सेंटेंस फॉर्म करने के लिए आपको vocabulary का नॉलेज होना बहुत ही ज़रूरी है, उस पर एक कमांड होना बहुत ही ज़रूरी है। तो इसलिए हम टेन टेन वोकेबलरीज रेगुलरली करेंगे। तो चलिए हम अपना वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज का पहला वर्ड है वैलर। वैलर का मीनिंग है ग्रेट करेज, ब्रेवरी या फिर हीरोइज्म। वैलर का मतलब होता है वीरता, बहादुरी, साहस या फिर पराक्रम। जैसे आपने न्यूज़ में सुना है कि कैसे हमारे भारतीय सैनिक गलवान वैली में चीनी सेना के साथ वीरता के साथ लड़े और लड़ते लड़ते उन्होंने अपने देश के लिए, अपनी मातृभूमि के लिए अपने प्राणों तक का भी बलिदान कर दिया। आइए हम वैलर वर्ड को सेंटेंस में देखते हैं। तो सेंटेंस है, the Indian soldiers fought with great valour at Indo China border. मतलब भारत चीन सीमा पर भारतीय सैनिक बहुत ही वीरता पराक्रम से लड़े। तो वैलर का मतलब होता है वीरता, बहादुरी, साहस या फिर पराक्रम। So the sentence is, the Indian soldiers fought with great valour at Indo China border. Next word is exaggerate. Means over emphasize, intensify, to increase और टू एनलार्ज। एग्जैजरेट का मतलब होता है किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना। जैसे आप लोगों ने कुछ न्यूज़ चैनल्स में सुना है कि कुछ जो एंकर्स होते हैं वो पाँच मिनट के न्यूज़ को आधे घंटे का शो कर देते हैं, आधे घंटे का प्रोग्राम कर देते हैं। वो, वो न्यूज़ को क्या करते हैं, एग्जैजरेट करते हैं, बढ़ा चढ़ा कर कहते हैं। तो एग्जैजरेट का मतलब होता है किसी भी बात को बढ़ा चढ़ा कर कहना। आइए हम देखते हैं इस वर्ड को सेंटेंस में कैसे यूज़ करते हैं। तो सेंटेंस है, he has the habit to exaggerate. मतलब उसे किसी भी बात को बढ़ा चढ़ाकर बोलने की आदत है। तो एग्जैजरेट का मतलब होता है किसी भी बात को बढ़ा चढ़ाकर कहना। So the sentence is, he has the habit to exaggerate. Next word is versatile. Versatile का मीनिंग है मल्टी टैलेंटेड और मल्टी स्किल्ड।
मतलब है बहुमुखी प्रतिभा वाला या फिर प्रतिभाशाली या फिर हम कह सकते हैं अनेक गुणों का या फिर अनेक गुणों वाला। जैसे अक्षय कुमार एक वर्सेटाइल एक्टर हैं, मतलब वो किसी भी रोल में फिट हो जाते हैं। वो बहुत अच्छी कॉमेडी भी करते हैं या फिर वो अपने फिल्मों में बहुत अच्छे स्टंट करते हुए नज़र आते हैं। तो हम कह सकते हैं कि अक्षय कुमार एक वर्सेटाइल एक्टर हैं। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में देखते हैं। तो सेंटेंस है, Akshay Kumar is a versatile actor in Bollywood film industry. मतलब है अक्षय कुमार बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में एक बहुमुखी प्रतिभा वाले या फिर बहुमुखी प्रतिभाशाली एक्टर हैं। तो वर्सेटाइल का मतलब होता है बहुमुखी प्रतिभा वाला या फिर प्रतिभाशाली। So the sentence is Akshay Kumar is a versatile actor in Bollywood film industry. Next word is grievance. Grievance means complaint या फिर हम कह सकते हैं शिकायत। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में समझते हैं। सेंटेंस है, the students presented their grievances against the university administration to the chancellor. मतलब है विद्यार्थियों ने अपनी शिकायतें यूनिवर्सिटी प्रशासन के खिलाफ चांसलर के सामने रखी। तो ग्रीवेंस का मतलब होता है कंप्लेंट या फिर शिकायत। So the sentence is the students presented their grievances against the university administration to the chancellor. Next word is shrine. Shrine का मीनिंग है अ होली प्लेस और अ सेक्रेड प्लेस। श्राइन का मतलब होता है पवित्र स्थान या फिर हम कह सकते हैं तीर्थ स्थान। जैसे हम कह सकते हैं वैष्णो देवी हिंदुओं का पवित्र तीर्थ स्थान है या फिर हम कह सकते हैं पवित्र स्थान है। तो श्राइन का मतलब होता है पवित्र स्थान या फिर तीर्थ स्थान। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में देखते हैं। सेंटेंस है, Banaras is famous for shrines and temples. मतलब है बनारस तीर्थ स्थानों और मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है। So the sentence is Banaras is famous for shrines and temples. Next word is obligation. Obligation means responsibility और ड्यूटी। ऑब्लिगेशन का मतलब होता है कर्तव्य, दायित्व या फिर जिम्मेदारी। जैसे हमारा ये ऑब्लिगेशन है, हमारा ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है, दायित्व है कि हम अपने आसपास के सराउंडिंग्स को, अपने इन्वायरमेंट को नीट एंड क्लीन रखें, स्वच्छ रखें, साफ सुथरा रखें।
आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में और भी अच्छी तरह से समझते हैं। तो सेंटेंस है, as a children we have certain obligations towards our parents. मतलब है बच्चों के रूप में हमें अपने पेरेंट्स के प्रति कुछ जिम्मेदारियां या फिर हम कह सकते हैं कर्तव्य होते हैं। तो ऑब्लिगेशन का मतलब होता है कर्तव्य, दायित्व या फिर जिम्मेदारी। So the sentence is, as a children we have certain obligations towards our parents. Next word is eager. Eager means intense desire, curious और इम्पेशेंट। ईगर का मतलब होता है इच्छुक, उत्सुक या फिर अधीर। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में और भी क्लियर वे से समझते हैं। तो सेंटेंस है, he was eager to know his board result. मतलब वह अपने बोर्ड परीक्षा का परिणाम जानने के लिए बहुत उत्सुक था। तो ईगर का मतलब होता है इच्छुक, उत्सुक या फिर अधीर। So the sentence is, he was eager to know his board result. Next word is faint. Faint का मीनिंग है फॉल अनकॉन्शियस और ब्लैकआउट, मतलब है बेहोश हो जाना। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में देखते हैं। सेंटेंस है, she fainted during assembly due to scorching heat. मतलब है वह असेंबली में झुलसाने वाली गर्मी के कारण बेहोश हो गई। तो फेंट का मतलब है बेहोश हो जाना। So the sentence is, she fainted during assembly due to scorching heat. Next word है थरली। मीनिंग है कंप्लीटली एंड केयरफुली। थरली का मतलब होता है अच्छी तरह से या फिर पूर्ण रूप से या फिर हम कह सकते हैं बखूबी। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस में समझते हैं। तो सेंटेंस है, the teacher asked the students to read the lesson thoroughly. मतलब है टीचर ने विद्यार्थियों को पाठ अच्छी तरह से पढ़ने को कहा। तो थरली का मतलब होता है अच्छी तरह से या फिर पूर्ण रूप से या फिर बखूबी। So the sentence is, the teacher asked the students to read the lesson thoroughly. Our last word is utmost. Utmost का मीनिंग है मैक्सिमम और ग्रेटेस्ट, मतलब है सर्वाधिक या फिर अधिकतम। आइए हम इस वर्ड को सेंटेंस से समझते हैं। तो सेंटेंस है, utmost care should be taken by the elderly and children specially during corona pandemic.
मतलब है कोरोना महामारी के समय बुजुर्गों और बच्चों को सर्वाधिक ध्यान देना चाहिए। तो अटमोस्ट का मतलब होता है सर्वाधिक या फिर अधिकतम। So the sentence is utmost care should be taken by the elderly and children specially during corona pandemic. Friends, अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ में बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि मेरे लेटेस्ट वीडियोस के अपडेट्स आपको मिलते रहें। Thanks for watching.